नमस्कार दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे बोलिंग गर्वेंड क्या है कैसे टूल बना किसका उपयोग कैसे करना है बंगता कैसे है इसमें हम कैसे एड्जस्मेंट कर सकते हैं हमारे ट्रेडिंग स्टाइल के अपोडिंग और इसे हम कैसे बेनेफिट उड़ा की मेरा अपलोट के नोटेफेश आपको समय से मिंता रहा है तो सबसे पहले हैं तो हम इसमें रखते हैं बोलिंगर बेंट याह तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है एक इंडिकेटर सेक्वेंट होता है वहाँ पर जाएंगे हम और यहाँ पर आप देखेंगे जो बो कर दोस्तों को बताऊंगा कि इसका कंपोनेंट है बनता कैसे है सबसे पहले थोड़ा सा इसको जुमाउट करते हैं तो इस अच्छी समझ में आएगी तो यह जो बीच वाली लाइन है दोस्तों यह 20 पिरियर्ट का मुईंग एवरेच है ठीक अब जैसे माली जहें आज यह टाइम फ्रेम है यह डेले टाइम फ्रेम है ठीक है तो यहां पर यह जो चार्ट है अब यह जो लाइन बनी है यह 20 जो है इसके अब ट्वन्टी केंडल क यहां से जो पीछे की टूंती है मैं हम थोड़ा काउंट कर लेते हैं दो तीन चार्ट पांट छे साथ आट नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदा सोला सतरा अठारा बुनिस यह जो ब्लू वाली जो लाइन है यहां से लागा कर यहां तक का जो एवरेज आया दोस्तो जो तो बुझो जो जो तो बैस रहेगा उस बाइस पर यह लाइन बनती जाएगी इस पर मोईंग बहां जाता है जो सिंपल मुइंग एवरेज पर क्यकुलेट होती है ते क्लिक और यह जो जो लाइन है यह आपको एक सपोर्ट और रेइश्टेंस भी बता देगी साथ साथ में आपको यह भी बता दएकि कि जो शेयर है वोड्रेड में क्या है और कहा से सपोर्ट लेसकता है इस वीडियो में प div की लाइन है ये दोनों लाइन दोस्तों मुईन ये वरेजी है रोविट 20 का है लेकिन इसमें इस्टेंडर्ड डिवीशन लगा दिया है ठीक है तो का इस्टेंडर्ड डिवेशन लगा हुआ है जिससे कि अगर माल दीजे आएवरेज से थोड़ा से इधर हो जाता है या थोड तो इसका मतलब यह दोस्तों कहीं भी जब आप रोड से बाहर चले जाएंगे तो वह थोड़ा सा खत्रों के खिलाडी बनने जिसा हो जाएगा या वो खधरनाख हो सकता है ठीक एसा ही बोलिंगर बेड में होता है जब भी शेयर की प्राइस अगर इन दोनों लाइनों के ऊप अब मैंने आपको बता दिया तीनों लाइन के बारे में अब इसको यूज कैसे करना है हम यह देख लेते हैं तो जिससे कि आपको क्या करना है जब भी चीज़े बीच में रहे है तो यह ऐसा जो रिवर्सल केंडल बनता हूं वहां देख लिजी तो जिसे मैं आपको बता द तेजी से बिक्वाली आई और अगले दिन जहां पर यह खुलाता लगवं वहीं बंध हुआ और अगले दिन जहां पिछले दिन की क्लोजिंग थी वहीं ओपनिंग थी थोड़ा सा उपर गया और वापस दिन बर में गिरावाट चालू हुई और लेड़ परसेंट नीचे आप लगाना सीख जाते हैं तो आपका जो ट्रेडिंग सेट अप है वह एक नमबर काम करने लग जाएगा वह आपको किसी अन्य सेट अप की जरूत ही नहीं पड़ेगी यह नहीं पड़ेगी इसमें आपको करना क्या है सिंपल सी चीज़े बोलिंगर बेंग की डिफाल्ट मनुखर आयना नोट को महाँ पर आप चले चाहिए और महाँ पर केंडिलिस्टिक से टेक्निकल अनालिसी से रिलेटेट फंडामेंटल सारी चीज़े हिंदी और इंग्लिस में अविलेबल है अला कि दोस्तों हमारे ट्रेनिंग सेशन्स भी चलते हैं लेकिन अप्रेडिंग यदि आपोर्ट नहीं कर पारे है अभी आने कि आपके पार समय नहीं है तको किन भी भांचा में असानी dö ск una Tramp ॡाइंग कि स्षवह withdraw । और यहां देखिए दोस्तों जैसे यह जो लाइन है इससे बाहर दिखला क्या हुआ वगातार सेलिंग आ रही थी एक दिन ऐसा आया कि ऊपर खुला लेकिन जैसे खुला वहां से बिक्वाली आने लग गई और वापस इस बैंड में आ गए है तो कहीं भी आप थोड़ा पीछ करके चलते हैं इस बेंड के बाहर जैसे जाते देखेंगे सेर कुछ दिन बाद या कुछी देर बाद वापस उसी रेंग में आकर काम करने लग जाएगा आपके सामने दोस्तों कोई मेजिक पाइं नहीं यहां पर देखिए कुछ दिन के लिए बाहर रहा है यह लेकिन अग यह बाहर निकला था नीचे खुला वापस लाइब में जाके बंद हुआ तो यह इस तरह की स्टेटेजी दो बहुत ही सेफ इस्टेटेजी है यदि आप इसको अगर प्रेपर पर ट्रेट करते हैं साथ दिन के लिए चार दिन के लिए ताम को यह रिजल्ट मिलेगा बहुत इस ब्रेंट से बाहर जाके उपन होने लगा लेकिन ब्रेंट से बाहर ओपन हुआ आप मैंने आपको जिसे बता दिया है जब भी चीजा बाहर जाए वह कैसे भी करते उसको जल्द से जल्द में अंदर आना पड़ेगा तो यहां पर भी आप देख रहा होंगे ठीक वेसा ह यह हुआ वापस चीजें अंदर आ गई अगर आप इसको जो देहाई इसने बनाया तो इसको भी इस्टाबलोस मान के अगर सेल कर देता आपका इस्टाबलोस हीट नहीं होता ठीक इसी तरह वापस ब्रेंट के बाहर गया वापस अंदर आगया हम थोड़ा सोब पीछे चलत जैसे बाहर निकलने की कोसिस करी इसमें सेलिंग आई वापस इसको बेंड के अंदर लिया है यहां निक्षे निकलने कोसिस करी वापस यहां से भाइंग आया अंदर यान को यह पता होना चाहिए हूँ इस से डिरेक्ली आपको पता चल जाएगा कि चीजे कहा सपोर्ट ले कि यहां देखिए बाहर निकलता दोस्तों रख सेलिंगा भी नीचे आया कि बाहर ने कलने कोशिस करी सेलिंग आ गई तो यहां देखिए कि इरते आ रहा था आपको कब प्रोफिड बुक करना है मेरको नहीं लगता दोस्तों कि दूसरी स्टेजी में इतना आसानी से पता चल यहां पर बता दिया है कि जैसा कि हमने पहले डिसकस कर रहा है कि जैसे कोई श्क बाहर निकलता हूँ तुरण उसकी अंदर आने की यहां पर दोस्तों केंडल ने बाहर का तरह पर रस्टा देखाया लेकिन वापस अंदर आ गए कि कहीं बाहर जाने कि इच्छा कर रहा आता लेकिन नहीं निकल पाया यहां थे बहार नहीं कल पार है यहां कुल मनद बनता लगतां कि रहा है हम कहां पर लेंगे हमारे stop loss क्या होंगे हमारे target क्या होंगे तुम्हें उम्मिद करता हूं दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा और वीडियो को यदि अब तक आपने लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब अब तक नहीं किया है तो ये तो तक नहीं वीडियोर में तामसका